नमिश्कार आप देख रहे हैं TDC News और मैं हूँ काजल प्रधानमंतिर नरेंद मोदी ने महारास्त में एक चुनावी जन सबा में बोलते हुए विपक्ष को जम कर खरी खोटी सुनाई धारा 370 का महारास से क्या संबंध है ये पूछने वाले को पियम मोदी ने सक्थ लहजे में डूब मरने की बात कह डाली प्रधानमंति ने कहा कि वो हैरान है कि छत्रपती सिवा जी की धरती पर राजनीतिक स्वार्थ के चलते ऐसी आवाज उठाई जा रही है पियम मोदी ने कहा कि महारास के कितने ही जवान कश्मीर जाते हैं अपनी शहादत देते हैं ऐसे में कश्मीर से महारास का वात्स्ता पूछने वालों को अपनी सोच और बयानों पर शर्मानी चाहिए मैं हरान हूँ कि वीर चत्रप्रजी सिवाजी की धर्थी पर आज कल राजनीतिक स्वार्थ के करण ऐसी आवाजे उठाई जा रही हैं और इनकी बेशर्मी देखो बेशर्मी ये खुले हम कह रहे हैं कि महरास्ट्र के चुनाओं में आर्टिकल 370 का क्या लेना देना जम्मु किश्मीर का महरास्ट्र से क्या लेना देना ऐसी आवाज उठाने वालों को मैं कहचा चाहता हूं कान खोल करके सुन लो जम्मु किश्मीर भी और वहां के लोग भी माँ भारती के संताने ही रहते हैं शीवा पार से फैलाए जा रहा है आतंगवाद का मुकाबला और उस मुकाबला करने के लिए पूरा देश जम्मु कश्मीर के देश भक्त नागरिकों के साथ है महरास्त का कोई जीला ऐसा नहीं होगा जहां से गए वीर सकुताने जम्मु कश्मीर की शांती के लिए त्याद नहीं किया होगा अपना बलिदान नहीं दिया होगा वो मौट को मुठ्थि में लेकर के महरास्त का वीर जमान उस बरफिली चोटियों पर जम्मु कश्मीर की धर्ती पर आतंगबाजियों से लोहा लेता था क्योंकि उसके दिल में यही था कि मैं छत्रपती सिवाजी महराज की धर्ती से आया हूँ और मेरे हिंदुस्तान को मेरे हिंदुस्तान को रती भर चोट नहीं पहुचने दूँगा अगर जान की बाजी लगा दूँगा लेकिन देश की हिपाज़त करता हूँगा इस मंत्र को लेकर के ठत्रपती सिवाजी महराज की धर्ती के बीर सपोट जम्मू कश्मीर में जाकर के बनिदान देते रहे हैं हमें गर है महराज से के उन सपोटा पर जिन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए अपना सरवोच नेचावर कर दिया और आज राजनीती के स्वार्थ में डुबे हुए ये लोग अपने परिवार के कल्यान में खोए हुए लोग ये कहने की हिम्मत करते हैं कि महराज सका जम्मू के स्विर से क्या लेने देना दूब मरो दूब मरो दूब मरो झाल